सलमान खान की रेस 3 की चर्चाएं काफी जोरों पर हैं, जिसमें सलमान की हीरोइन जैकलीन फर्नांडीज़ होंगी। अब सलमान की किक 2 को लेकर भी बातें चल रही है। फिल्म किक में सलमान के साथ जैकलीन को ही कास्ट किया गया था, लेकिन सूत्रों की माने तो जैकलीन पहले से ही रेस 3 में सलमान के साथ काम कर रही हैं। इसीलिए किक 2 के निर्माता अपनी फिल्म में फीमेल लीड रोल के लिए दीपिका पादुकोण को कास्ट करना चाहते हैं। अगर ऐसा हुआ तो ये जोड़ी पहली बार बड़े पर्दे पर साथ नजर आएगी। फिल्म की शूटिंग अगले साल से शुरू हो सकती है। दीपिका पादुकोण फिलहाल पद्मावती में व्यस्त हैं। किक 2 से पहले भी दीपिका के पास कई फिल्मों में सलमान के साथ काम करने के ऑफर जा चुके हैं, लेकिन हर बार दीपिका ने मना कर दिया था, जिसमें किक भी शामिल है। अब सलमान दीपिका की जोड़ी को लेकर दर्शकों में उत्सुकता भी काफी बढ़ जाएगी। दीपिका ने ये भी बताया कि सलमान ने उन्हें उनकी डेब्यू के लिए ऑफर दिया था, लेकिन उस वक्त वे तैयार नहीं थी। उसके कुछ सालों बाद ओम शांति ओम से उन्होंने डेब्यू किया।